बड़े खबर कैमूर जिले से आ रही है जहां दुर्गावती थाना शेत्र के सरियाओ गाओ के गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने एक गर से छापे मारी के दौरान 30 लाख रूपए का 3.7 किलो गांजा के साथ एक अपराधी को गिरफतार किया है इस पूरे मामले को लेकर मोहनिया डियसपी प्रदीप कुमार ने दौर्गावती थाने में प्रेस कॉंफरेंस कर जानकारी दे है गिरफतार अपराधी की पैचान सरियाओ गाओ निवासी शामलाल बिंद के रूप में की गई है फिलाल पुलिस अपराधी का अपराधिक इतिहास को खंगाल रही है क्योंकि इस अपराध में अन्य लोग के भी शामिल होने की सूचना मिल रही है सुचना बरियपदा अधिकारी को सुचित करते हुए एक विसेस छाप्यमारी दल का गठन किया गया और तुरंत इस सुचना के लिए वहाँ पर टीम रावाना हुई जिसमें हमारे साथ सीयो दुरदावती भी थे और इसका सत्यापन किया गया तरह छाप्यमारी किया जिनक गहर से लगवग तीन कुंटल साथ किलो गांजा बराने दुगा असर क्या प्राइज हुए इसका मार्केट प्राइज जा रहा है और बी लोगों को इसमें सामिल होने की सुचना मिल रहे है जिसवेसे